Hello friends, I am Aprati, welcome back to our channel plantss space. आज हमारा डहेलिया का फूल पूरी तरह से खिल चुका है, जो कि कलर भी बहुत खूबसूरत है और साइज़ भी काफ़ी बड़ा है। तो इसकी repoting पर, इसकी जानकारी पर एक वीडियो हम शेयर कर चुके हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप ज़रूर चेक कीजिए। तो सुबह को इसको बंदरों से बचाकर हम धूप में रख देते हैं और फिर शाम को हम इसको वापस से अंदर ले आते हैं। तो बहुत बचा कर रखना पड़ रहा है इसको, नहीं तो बंदर इसको तोड़ जाएंगे। तो आज दो न्यू प्लांट्स आपसे शेयर करने थे। हमारे यहाँ पर छोटी सी नर्सरी है जो कि हम कई बार आपसे शेयर कर चुके हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको वीडियोस मिल जाएंगी। तो वहाँ पर इतनी ज़्यादा वैरायटी नहीं मिलती है प्लांट्स की, लेकिन कभी-कभी आपको रेयर प्लांट्स मिल जाते हैं, वो देखकर बहुत ज़्यादा खुशी होती है। तो ऐसा ही आज हुआ है। आज हमें ऐसा प्लांट मिला है जिसकी हमें बहुत दिन से तलाश थी। इसको Texas sage, Texas ranger, purple sage, silver leaf, barometer shrub भी कहते हैं। इसका बोटेनिकल नेम है Leucophyllum Frutescens. तो ये एक एवरग्रीन plant है, एवरग्रीन श्रब है, जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती है। एक तो इसकी पत्तियों का कलर बहुत ज़्यादा खूबसूरत होता है, ऐसा लगता है जैसे हल्का सा डस्ट हो इस पर, यानी धूल हो गई हो पत्तियों पर। और इसको Silver Leaf भी कहा जाता है। तो अगर वैसे तो ये एक flowering plant है, लेकिन अगर जब इस पर flowering नहीं होती है तब भी ये बहुत खूबसूरत लगता है, क्योंकि इसकी सिल्वर लीव्स आपके गार्डन में एक ब्यूटीफुल लुक क्रिएट करती हैं। तो ये एवरग्रीन श्रब है, आपके गार्डन में हमेशा बना रहेगा पौधा। तो इसको तो आपको ज़रूर ग्रो करना चाहिए अगर आपको कहीं ये प्लांट दिख जाता है। वैसे तो ये रेयर plant है, बहुत मुश्किल से मिलता है, फिर भी आप इसकी तलाश कीजिए। तो हमारे यहाँ नर्सरी में ये केवल सिक्सटी रुपीज़ में हमें मिल चुका है, जो कि काफ़ी छोटा है, इतना ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, लेकिन फिर भी ये रेयर है तो ये काफ़ी महंगा भी मिलता है। तो हमें सिक्सटी रुपीज़ में ये बिल्कुल सही मिल गया है, हमें बहुत खुशी हुई है। तो ये plant कटिंग से ईजिली ग्रो हो जाता है। आप इसको फरवरी में या Rainy Season में कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। और ये एक और plant है जिसको उन्होंने रिमझिम plant बोला था, लेकिन ये रिमझिम plant नाम से कोई इस तरह का पौधा नहीं होता है। तो ये आंवला जैसा लग रहा था, लेकिन आंवला की पत्तियां थोड़ी लंबी होती हैं, तो ये आंवला तो नहीं है, लेकिन ये कुछ एकेशिया फैमिली से बिलोंग करता है। जब इस पर flowering होगी तभी पता चलेगा कि ये अकेशिया फैमिली का ही पौधा है या नहीं। उन्होंने तो हमें रिमझिम plant बताया, लेकिन रिमझिम plant नाम का इस तरह का कोई पौधा नहीं होता है। और जो ये Texas Sage Plant है, इसको भी उन्होंने कुछ अजीब सा नाम बताया, निक्की डिब्बी करके कोई नाम बताया, लेकिन इस तरह का कोई पौधा नहीं होता है। और ये बताया कि इस पे येलो कलर की flowering होती है, जबकि इस पे पर्पल कलर के फूल आते हैं। तो नर्सरी में तो ऐसे ही कुछ भी बता देते हैं, उनको सही से नहीं पता होता। आप एक बार घर आकर सर्च ज़रूर कीजिए, और अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो हमसे आप Facebook, Instagram या आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। तो देखिए इस तरह से ये 12 इंचेस का पॉट हमने लिया है इस पौधे के लिए। तो इसमें ड्रेनेज होल सही से नहीं हो रखा है, तो इसके लिए आप कोई भी शार्प टूल लीजिए और उससे अच्छे से ड्रेनेज होल कर लीजिए, क्योंकि ये जो प्लांट है Texas Sage, इसको वाटरिंग का सबसे ज़्यादा ध्यान रखना होता है। ये पौधा ऐसा है, अगर आप पानी नहीं भी देंगे एक या दो दिन तो इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन अगर इसमें ज़्यादा पानी हो जाएगा तो ये पौधा हंड्रेड परसेंट मर जाएगा। तो ड्रेनेज होल हमने सही कर लिया है। पॉटिंग मिक्स के लिए सिक्सटी परसेंट सैंडी सॉइल है और फोर्टी परसेंट काउडंग यानी गोबर की खाद है। गोबर की खाद कच्ची नहीं लेनी है, अच्छी तरह से जो सड़ जाती है, डीकम्पोज हो जाती है, वो गोबर की खाद लेनी है। आप वर्मी कंपोस्ट या कंपोस्ट या लीफ मैन्योर भी आप ले सकते हैं। तो अब हमारा पौधा तैयार है। ये 12 इंचेस का पॉट है और इसमें ड्रेनेज होल हमने सही कर लिया है। तो इसमें जो एक छोटा सा पत्थर हम रखने वाले हैं वेल ड्रेन सॉइल के वजह से और ड्रेनेज सिस्टम अच्छा बनाने की वजह से, तो वो हम लेंगे थोड़ा कर्व शेप में। आपको सीधा नहीं लेना है पत्थर, सीधा पत्थर से क्या होता है वो ड्रेनेज होल जो है वो बंद हो जाता है। तो थोड़ा कर्व शेप में लीजिए या दिए का आप थोड़ा सा टुकड़ा ले सकते हैं, वो भी आप इसमें नीचे की तरफ लगा सकते हैं। तो वेल ड्रेन सॉइल हो गई है, ड्रेनेज सिस्टम अच्छा बन गया है। अब हमारा Texas Sage Plant बहुत अच्छे से चलेगा, क्योंकि इसको दो चीज़ों का सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है। Number one drainage, number two watering. तो आपको वाटरिंग और ड्रेनेज दोनों का ध्यान रखना है। पुअर ड्रेनेज और ओवर वाटरिंग, यानी कि इसका अच्छा ड्रेनेज सिस्टम नहीं होगा और ज़्यादा पानी हो जाएगा तो दोनों में ये मर जाएगा पौधा। तो आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। तो इसको हम पहले लेवल चेक कर लेते हैं, ना ही ये मिट्टी में बहुत ज़्यादा अंदर हो जाए और ना ही ये बहुत ज़्यादा ऊपर रह जाए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो इसको हम ऐसा का ऐसा ही रख देते हैं। जैसे ये अगर अच्छी सॉइल में नहीं लगा होता तो तो हम इसकी ज़्यादातर सॉइल हटा देते। तो मिट्टी वैसे ठीक है, लेकिन अभी देखते हैं, क्योंकि ये लगता है कटिंग से इन्होंने अभी Rainy Season के टाइम पे ही शायद ये पौधा तैयार किया होगा, तो रूट्स ज़्यादा फैली हुई नहीं है। तो देखिए हमने थोड़ी सी सॉइल इसकी हटा दी है और साइड से भी थोड़ी थोड़ी सॉइल को इसको हटा देंगे हम, क्योंकि इतना ज़्यादा पानी इन्होंने इसमें दिया हुआ है नर्सरी में कि इस प्लांट के लिए इतना ज़्यादा पानी सही नहीं होता है। बहुत ही हल्की नमी इस पौधे को ज़रूरत है, तो थोड़ी थोड़ी सॉइल को हम हटा देते हैं। और इस सॉइल को फिर से अगर हमें यूज़ करना है तो जो मिट्टी हमारे पास है उसी में ही इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, तो ये जो मिट्टी है ये अच्छी बन जाएगी और हमारे प्लांट पर ज़्यादा कोई फ़र्क भी नहीं पड़ेगा। और इसमें फर्टिलाइज़र ऐड करेंगे, वही जैसे अभी हमने आपको शुरू में बताया। और ये पॉटिंग मिक्स फिर से तैयार है, तो इसको अच्छे से भर देते हैं। हल्का हल्का प्रेस कर दीजिए जिससे कोई भी एयर पॉकेट ना बचे इसमें। और आज हम इसमें वाटरिंग नहीं करेंगे क्योंकि आप देख ही सकते हैं कि इसकी रूट्स के चारों तरफ जो सॉइल है उसमें कितना ज़्यादा पानी है। तो सबसे ज़्यादा पानी पे ध्यान रखना है, बार बार हम आपसे कह रहे हैं। तो इस तरह से हमारी मिट्टी भी तैयार है, पॉट भी तैयार है, प्लांट भी लग चुका है। केयर के लिए वाटरिंग का ध्यान रखिएगा, बहुत हल्की नमी देनी है। सनलाइट इसको आप कम से कम दो से ढाई घंटे की दे सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको फुल डे सनलाइट में रख सकते हैं। और फर्टिलाइज़र इसमें कोई ख़ास ज़रूरत नहीं होती है। आपका मन करे तो आप दो से तीन महीने बाद या चार महीने बाद इसमें गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट या कंपोस्ट गुड़ाई करके दो तीन मुट्ठी ऐड कर सकते हैं।
बाकी इसमें फ्लावरिंग तो गर्मियों में ही होगी तो हम आपसे शेयर ज़रूर करेंगे। इसमें पर्पल कलर की फ्लावरिंग होती है और आपको ये प्लांट कहीं दिखाई दे तो आप ज़रूर लीजिए। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, कोई क्वेरी है तो ज़रूर पूछिए। Thank you.